ओम शांति।
तो Baba ने समझा दिया, आपने समझ लिया। तो जिन बातों के कारण आप निर्गुण हुए, अब वो बातें नहीं करनी है, अभी गुणवान बनना है। तो उसके लिए हमेशा Baba का समझाया हुआ, सिखाया हुआ पाठ याद रखना है। अगर भूले तो रावण तो बैठा ही है आपको विपरीत दिशा की तरफ ले जाने के लिए। आप सोचेंगे नहीं नहीं हम तो Baba के ही हैं, Baba हमारा है, ऐसा करके बच जाएंगे। हम Baba के, Baba हमारे हैं, और सुने उनकी जो रावण मत पर है, तो राम के कब के तक रहेंगे। क्योंकि देखो आप Baba का ज्ञान भी सुनते हो, श्रीमत पर चलने का प्रयास भी करते हो, तो भी कितनी मेहनत लगती है। तो जो नहीं सुनते हैं, जो उनको नहीं समझ में आता है, उनके साथ क्या होता होगा? वो तो है ही रावण की मत पर, फिर बताओ क्या हाल करेंगे वो अपना। आपको तो डायरेक्शन रोज दिए जाते हैं, समझानी मिलती है, और जो नहीं समझते, जिनको नहीं समझ में आता, तो वो kiski mat par चलते हैं? रावण की मत। फिर ऐसों के साथी बहुत बन जाते हैं रावण मत वाले, फिर उसके साथी बनते बनते सारा कुनबा ही सारा रावण मत का हो जाता है, और राम की मत परे हो जाती है, रावण की मत चल पड़ती है। और फिर कहते ये क्या हो गया, वो क्या हो गया, ये क्यों हुआ। उस समय कुछ समय तो नहीं पता पड़ता, थोड़े समय के बाद पता पड़ता है। तो जिसकी मत पर चलते हो उसका प्रभाव रहता है। तो रावण की मत पर चल रहे हो, राम की मत पर चल रहे हो, तो उसका देखने का नजरिया आप देखो, जरा check karo. जानते तो हो ना, राम की मत पर चलोगे तो क्या अनुभूति होगी, रावण की मत पर चलोगे तो क्या अनुभूति होगी, सबको सब पता है।